हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के current affair analysis लेक्चर में, जिसमें Indian Express, PIB and other sources से ली गई न्यूज़ को होलिस्टिकली एनालाइज किया जाएगा आपके prelims, mains and interview को ध्यान में रखते हुए। ये लेक्चर आपके UPSC and state PCS exams के लिए उपयोगी साबित होगा। लेक्चर से रिलेटेड वैल्यू एडिशन की पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसकी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी। वहाँ जाना है, ज्वाइन करना है चैनल डेली करंट अफेयर की पीडीएफ्स के लिए। स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर भी एक मोटिवेशनल कोट से। असंभव शब्द मूर्खों के शब्दकोश में होता है, यानी कि आपके लिए कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इसीलिए आपको कड़ी मेहनत करनी है अपने लक्ष्यों की तरफ। मैं महिमा मिश्रा प्रेजेंट करती हूँ आज का Indian Express newspaper analysis. Index देखते हैं क्या पढ़ना है और क्यों पढ़ना है। नागरा स्टाइल आज फिर से इसका जिक्र किया गया है, फिर से पढ़ेंगे, जिन्होंने पहले पढ़ लिया है वो रिवाइज करेंगे, ठीक है। gs paper 1 के लिए ये जब से राम मंदिर, अयोध्या का जो राम मंदिर है वो न्यूज़ में आया है, तब से ये चीज़ इंपॉर्टेंट हो जाती है, ठीक है। gs paper 1 में जो आर्ट एंड कल्चर का सेक्शन है उसमें पूछा जा सकता है कि नागरा और द्रविडियन के का जो आर्किटेक्चर है उसमें क्या डिफरेंसेस हैं या क्या बेसिक फीचर्स हैं उनके, ठीक है। इसीलिए ये चीज़ पढ़नी इंपॉर्टेंट हो जाती है, आज न्यूज़ में डिस्कस किया गया है। Use and over use of antibiotics, ministry of health की तरफ से कुछ गाइडलाइंस आई हैं डॉक्टर्स के लिए, फार्मासिस्ट के लिए, ठीक है। उसमें एंटीबायोटिक्स का बिल्कुल अंधाधुंध यूज़ करने से रोका गया है, ठीक है। तो यहाँ पे antibiotics and anti microbial resistance important हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देखेंगे largest deep sea coral reef discovered. एक और नेक्स्ट है यहाँ पे कि जापान फिफ्थ कंट्री बनी है मून पे जाने वाली, ठीक है। अभी इंडिया बनी थी चंद्रयान 3 के साथ, अब जा-, अब जापान बनी है, ठीक है। फर्स्ट न्यूज़ से स्टार्ट करते हैं Nagara style of temple architecture. यहाँ पे क्या नागरा स्टाइल, सबसे पहले तो ये टाइम पीरियड याद रखना है, around fifth century CE in north India, ठीक है। इसके फीचर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं प्रीलिम्स के लिए भी, मेंस के लिए भी, gs paper 1 और इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है कि, कि अयोध्या टेम्पल नागरा स्टाइल से और एक हाइब्रिड स्टाइल से बनाया गया है, ठीक है। क्या इसके फीचर्स हैं और जो नागरा स्टाइल है उसके क्या फीचर्स होते हैं, ठीक है। पूछा जा, पूछा जा सकता है क्योंकि न्यूज़ में बहुत है ये, इसीलिए अच्छे से प्रिपेयर करके रखना है। Nagara temples are build on a raised plinth, यानी कि यहाँ पे एक रेज्ड प्लेटफॉर्म पे बनता है। मैंने आपको जगती पहले बताया था, ठीक है। विद गर्भगृह, गर्भगृह वो होते हैं जहाँ पे मूर्ति रखी जाती है, ठीक है, भगवान की। ये देखिए, ये तो सबसे पहले जगती है, ये राम मंदिर अयोध्या की।
ये यहाँ पे एंट्री होगी इसके अंदर और जिसके अंदर गर्भगृह रखा होगा, या यानी कि गर्भगृह के अंदर वो मूर्ति रखी होगी। मोस्ट सेक्रेड पार्ट होता है गर्भगृह, ठीक है। गर्भगृह में ऐसे कोई भी एंटर नहीं कर जाता। Most distinguishable aspect of Nagara style क्या है? शिखरा है। शिखरा ये देखिए, ये चीज़ जो एक टावर टाइप है ना, ये शिखरा बहुत इंपॉर्टेंट है नागरा स्टाइल में। A typical Nagara style temple also comprises a circumambulatory passage. गर्भगृह के यानी कि जहाँ पे आइडल रखी होती है, मूर्ति रखी होती है, उसके आसपास ना एक पैसेज होता है जहाँ पे लोग परिक्रमा करते हैं, ठीक है। ये भी ये नागरा स्टाइल ऑफ मतलब टेम्पल आर्किटेक्चर का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है। यहाँ पे कुछ मुराल्स, ब्यूटीफुल स्कल्पचर्स मिल जाते हैं। फाइव मोड्स हैं यहाँ पे नागरा टेम्पल आर्किटेक्चर के, वालाभी, फमसाना, लटिना, शेखरी एंड भूमिजा, ठीक है। ये सारे पढ़ने इंपॉर्टेंट हैं, ये नीचे डिस्कस किए जाएंगे। ये देखिए बेसिक्स ऑफ नागरा स्टाइल, जगती है ये, ठीक है। ये मंडप है, मंडप जहाँ पे असेंबली हॉल कहते हैं, ठीक है। मंडप को यहाँ पे लोग खड़े होके बैठ के क्या करते हैं, कीर्तन करते हैं। अमलक, ये ऊपर एक, एक डिस्क टाइप दिखेगा, ठीक है, ये अमलक है। ये मुंडी, शिखरा, ठीक है, ये वाली शिखरा गर्भगृह जहाँ पे मूर्ति रखी होती है। ये बेसिक्स, ये आर्ट एंड कल्चर के बहुत बेसिक चीज़ें हैं, ठीक है। इसके कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, किस चीज़ को क्या कहते हैं, क्या, क्या होता है, कैसा दिखता है, ये चीज़ पता होनी चाहिए। द्रविड़ा का देखेंगे, जो हम शिखरा कहते हैं वो उसे विमान कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे गोपुरम पाए जाते हैं, गोपुरम एंट्री गेट होते हैं, ठीक है। जो गोपुरम होगा वो एंट्री गेट होगा और ये बड़ा होगा, किससे, शिखरा से बड़ा होगा, ठीक है। शिखरा अगर पीछे, ये अगर आगे की तरफ है ना, यानी कि विमान से बड़ा होगा एंट्री गेट, ये बात ध्यान रखनी है। गोपुरम द्रविडियन स्टाइल में पाए जाते हैं, ठीक है। गोपुरम क्या है, बाउंड्री वॉल, यानी कि गोपुरम एक एंट्री गेट है और यहाँ पे बाउंड्री वॉल भी प्रेजेंट रहती है। अयोध्या राम मंदिर को कहा जा रहा है कि ये इसमें हाइब्रिड फीचर्स है कि इसमें गोपुरम तो नहीं है पर बाउंड्री वॉल यहाँ पे है, ठीक है। 732 मीटर लॉन्ग वॉल्स यहाँ पे बनाई गई है। देखेंगे नागरा आर्किटेक्चर, इसके फीचर्स, पंचायतन स्टाइल। पंचायतन स्टाइल कैसे होता है, <clears throat> मेन श्राइन होती है, उसके आसपास ना सब्सिडरी श्राइन्स होती है, ठीक है। जैसे मेन श्राइन होगी शिव, शिव जी की, फिर आसपास यहाँ पे गौरी माता रहेंगी, ठीक है, नंदी जी रहेंगे, कार्तिकेय, गणेश, ऐसे ऐसे यहाँ पे क्या रहेंगी, श्राइन्स रहेंगे, ठीक है, सब्सिडरी श्राइन्स।
देर आर मीटिंग हॉल्स जिसे कहते हैं मंडप। इमेजेस लगाई जाती हैं गंगा एंड यमुना की, पुट आउटसाइड द गर्भगृह। ठीक है, गंगा यमुना की इमेजेस लगेगी गर्भगृह की जो ये वाली वॉल्स है ना यहाँ पे। ठीक है, नो वाटर टैंक, और जबकि द्रविडियन स्टाइल में देखा जाता है कि वहाँ पे वाटर टैंक मिलता है, यहाँ पे नागरा स्टाइल में वाटर टैंक अंदर टेम्पल के कंपाउंड में नहीं है। ठीक है, नहीं पाए जाते अक्सर। There is a pillared approach to the porticos. Shikharas was also divided into three categories, यानी कि लटीना, रेखा प्रसाद जो ऊपर न्यूज़ में भी मिला था, ये स्क्वायर होते हैं बेस में, इनवर्ट कर्विंग वॉल्स होती हैं, come to the point at the top. ये देखिए स्क्वायर है बेस में, राइट, इनवर्ड कर्विंग वॉल्स है, ठीक है, अंदर की तरफ वॉल्स मुड़ी हुई हैं, घूमी हुई है। ये चीज़ हो गई अमलक, इसके ऊपर रखा रहता है कलश। ठीक है, फमसना, फमसना देखेंगे ये वाइडर होता है बेस में, लोअर होती है हाइट इनकी लटीना से। They have a raise, straight raising slope. यहाँ पे देखिए ये जगती हो गया, अंदर मंडप हो गया, वो, अ, अंदर क्या हो गया, गर्भगृह हो गया, राइट। और ये चीज़ देखिए यहाँ पे ये वाइडर होते हैं बेस में, ठीक है, एज कंपेयर टू लटीना वाला भी देखेंगे, they had a rectangular foundation with vaulted rooms rising from the ceiling. ये देखिए यहाँ पे, ठीक है, सीलिंग से यहाँ पे कुछ रूम्स ऊपर मिल जाते हैं छोटे-छोटे। और वाला भी ये एक रेक्टेंगुलर शेप का एक प्लेटफॉर्म है, ठीक है, नागरा स्टाइल में। फिर देखेंगे नागरा स्टाइल में और क्या-क्या फीचर्स हैं। Vertical end of shikhara terminated a horizontal fluted disc. Horizontal fluted disc अभी बताई थी मैंने, जिसके ऊपर कलश रखा रहता है शिखरा के भी ऊपर, ठीक है, शिखरा के ऊपर एक ऐसी डिस्क पाई जाती है, उसे अमलक कहते हैं, उसके ऊपर कलश रखा रहता है, ठीक है। थ्री रथाज और वर्टिकल प्लेन्स हैं, थ्री, थ्री रथा टेम्पल <clears throat> जैसे कि पंचरथ एंड सप्तरथ एंड इवन नवरथ भी मिलते हैं, ठीक है, टेम्पल के इंटीरियर वॉल्स में। ये देखेंगे सारे फीचर्स यहाँ पे। ये जगती हो गई, ठीक है, ये असेंबली हॉल हो गया, महामंडप, ये छोटा मंडप है, इसके बीच में मिलेगा अंतराल। अंतराल एक वो पैसेज है जहाँ पे क्या जाया जाता है गर्भगृह की तरफ।
ठीक है, ये चीज़ें ध्यान रखनी है। ये देखिए सब्सिडरी शिखर्स, यानी कि ये सबसे ऊंचा वाला है और जो छोटे-छोटे हैं ये सब्सिडरी शिखर है। कलश रखा रहेगा ऊपर, अमलक मैंने अभी आपको बताया, शिखर आपको पता है, गर्भगृह पता है, जगती, और एक ये क्या है, ये प्रदक्षिणा पथ, यानी कि जहाँ पे परिक्रमा की जाती है, आइडल के चारों तरफ परिक्रमा करते हैं ना, वहाँ पे यहाँ पे एक प-, एक प्रदक्षिणा पथ मिलेगा। एम्बुलेटरी कॉरिडोर प्रदक्षिणा पथ, ये गर्भगृह के आसपास घूमता है। Do not have ornate boundary walls, यानी कि यहाँ पे नागरा स्टाइल में बाउंड्री वॉल्स उतनी नहीं पाई जाती, और जबकि राम मंदिर अयोध्या में बनाई गई है। ठीक है, द्रविड़ा और साउथ इंडियन टेम्पल स्टाइल देखेंगे, यहाँ पे एक कंपाउंड वॉल मिलेगी, अनलाइक नागरा टेम्पल। ये समझाने की तो ज़रूरत है ही नहीं, पता है कंपाउंड वॉल। ठीक है, नागर वो ये मिलेगी द्रविड़ा में। एंट्रेंस गेटवे मिलेगा जिसे कहते हैं गोपुरम, विमान मिलेंगे यहाँ पे। ठीक है, like a stepped pyramid, stepped pyramid की तरह विमान मिलेंगे, जबकि नॉर्दर्न, अ, जो, अ, स्टाइल है, जो नागरा स्टाइल है, उसमें क्या हो रहा था, ऐसे करके विमान हो रहे थे, राइट, ऐसे करके शिखर हो रहे थे, अभी बताया था लतीना रेखा प्रसाद वैसा। जबकि यहाँ पे क्या है, एक स्टेप्ड पिरामिड की तरफ देखने को मिलता है विमान। It is common to find a large water reservoir, और जबकि नागरा में वाटर टैंक नहीं पाया जाता। Subsidiary shrines are either incorporated with the main tower temple or located at distinct separate small shrines, जैसे कि बताया था अभी, आसपास मेन श्राइन्स के आसपास यहाँ पे क्या होंगी, सब्सिडरी श्राइन्स होंगी, वैसे यहाँ पे पाया जाता है। ठीक है, ये वाला देखिए विमान, यहाँ पे क्या है, एंट्रेंस है यहाँ से। ठीक है, टेम्पल के अंदर एंट्रेंस है, कंपाउंड कॉम्प्लेक्स के अंदर एंट्रेंस नहीं है। ठीक है, वहाँ पे कैसे एंटर करेंगे, गोपुरम से करेंगे। Kanchipuram, Thanjavur and Tanjore, Madurai, Kumbakonam are the most famous temples of Tamil Nadu. ठीक है, ये सारे क्या बने हैं, द्राविडियन स्टाइल पे बने हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे use and over use of antibiotics. यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसने अर्ज किया है डॉक्टर को कि आप लिखिए, एग्जैक्ट रीज़न बताइए कि आप ये एंटीबायोटिक्स क्यों दे रहे हैं पेशेंट्स को। ठीक है, जो फार्मासिस्ट होते हैं उन्हें कहा गया है कि आप बिना किसी वैलिड प्रिस्क्रिप्शन के लोगों को एंटीबायोटिक्स नहीं देंगे। यहाँ पे देखिए ये वाला डाटा इंपॉर्टेंट है, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस या एंटीबायोटिक पे जब कोई क्वेश्चन आएगा GS paper 2 में तो आप ये चीज़ मेंशन करेंगे। ठीक है, 4.95 मिलियन डेथ्स ग्लोबली 2019 में हुई थी, ये ड्रग रेजिस्टेंट इन्फेक्शन की वजह से हुई थी। ड्रग रेजिस्टेंट से आपको नाम से पता चल रहा होगा कि वो इन्फेक्शन, वो वायरस या वो बैक्टीरिया जो ड्रग को रेजिस्ट कर गया है, ठीक है, अब उसे वो ड्रग काम नहीं करता या उसे ख़त्म नहीं कर पाता, मार नहीं पाता, वो इतना इवॉल्व हो गया है उस ड्रग से लड़ने के लिए। ठीक है, यहाँ पे एक्सेसिव यूज़ ऑफ एंटीबायोटिक्स जैसे कि मेडिसिन होती हैं azithromycin and amoxicillin can lead to drug resistant superbugs, यानी कि छोटी छोटी बीमारियों पे एजिथ्रोमाइसिन जैसी जो टैबलेट्स हैं, गोलियां हैं, वो नहीं लेनी चाहिए। ठीक है, ये सुपर बग्स क्रिएट करेगा। सुपर बग्स क्या होते हैं? वो बहुत ताकतवर बग्स होते हैं, ठीक है, जो जिन पे दवाइयाँ नहीं काम करती। Resistant pathogens can also then circulate through sewer and drinking water, यानी कि वो ऐसे पैथोजन्स, ठीक है, बीमारियाँ फैलाने वाले पैथोजन्स किससे आ सकते हैं? सीवर एंड ड्रिंकिंग वाटर में भी आ सकते हैं। ठीक है, ड्रग रेजिस्टेंट। अब इसका इम्पैक्ट क्या है? क्लियरली विजिबल हो रहा है, जो कॉमन इन्फेक्शंस होते हैं वो जल्दी से ठीक नहीं होते, राइट। अब जो ट्यूबरक्लोसिस जैसी, टीबी जैसी जो बीमारियां थी, अब वो भी ड्रग रेजिस्टेंट हो रही हैं, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट पाई जाती हैं। ठीक है, जो पहले ठीक हो जाया करती थी दवाइयों से, अब टीबी का ठीक होना बहुत मुश्किल होता है दवाइयों से। टू कॉमन सिनेरियोज है जहाँ पे मिसयूज़ किया जा सकता है। पहली बात तो डॉक्टर को जब पता ना हो कि अगर ये इन्फेक्शन हुआ है तो ये किस वजह से हुआ है, बैक्टीरिया की वजह से हुआ है या वायरस की वजह से हुआ है, ठीक है, तो वो बिना जा, बिना जांचे परखे क्या कर देते हैं, एंटीबायोटिक्स दे देते हैं। और दूसरी, जब उन्हें पता होता है कि ये कि ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, फिर वो सेकेंडरी इन्फेक्शंस को कंट्रोल करने के लिए एंटीबायोटिक्स देते हैं और यहाँ पे कंट्रोल किया जा सकता है एंटीबायोटिक्स के यूज़ को ज़्यादा, ठीक है, ओवर यूज़ को। Surprisingly, 55% of antibiotics were prescribed not for the treatment of an infection but to prevent one. यानी कि इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए एंटीबायोटिक्स दी जा रही हैं, भले ही वो वो इन्फेक्शन किसी बैक्टीरिया के द्वारा या वायरस के द्वारा हुआ हो, फिर भी क्या एंटीबायोटिक्स दी जा रही हैं इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के लिए। एनसीडीसी रिपोर्ट क्या कहती है? अब यहाँ पे कुछ एडवाइजरीज हैं जो लिखनी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अपने GS paper two health section के लिए, क्योंकि क्वेश्चन पूछा जा सकता है। स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट गाइडलाइंस चाहिए, have a defined antibiotic policy, encourage using the access group of medicines when where needed. ठीक है, यानी कि एंटीबायोटिक्स का यूज़ तब किया जाए जब वो सच में ज़रूरत हो उसकी। ऐसे नहीं है कि कॉमन कोल्ड है, इन कोई हल्का सा वायरल फ्लू इन्फेक मतलब इन्फेक्शन हो गया, उसके लिए भी डॉक्टर्स एंटीबायोटिक्स, जो केमिस्ट होते हैं वो एंटीबायोटिक्स दे देते हैं। और ये हेल्थ के लिए इतना हार्मफुल है, ठीक है, आगे जाके अगर कोई बीमारी होती है तो एंटीबायोटिक्स फिर काम नहीं करेंगी।
इसीलिए एंटीबायोटिक्स का यूज़ ज़्यादा नहीं करना चाहिए। There is an urgent need to train people, यानी कि लोगों को इसके जो भारी नुकसान है इसके बारे में जागरूक कराना ज़रूरी है। ठीक है, लोग अपने आप भी दवाइयाँ ले लेते हैं without the prescription of a doctor. ठीक है, यानी कि डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब नहीं किया फिर भी उन्हें लगता है कि जुकाम बुखार हो रहा है, वो जाके एंटीबायोटिक्स ले लेते हैं। There is a need to scale up testing facilities. यहाँ पे रिसर्च एंड डेवलपमेंट, इनोवेशन थोड़ा इंक्रीज़ करना होगा। आ, पता लगाना होगा कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस या एंटीबायोटिक्स जो रेजिस्टेंस है उसे कैसे क्योर किया जा सकता है, कैसे ट्रीट किया जा सकता है। एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस क्या होता है? जब कोई बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई या पैरासाइट्स जब उन पे दवाइयाँ काम नहीं करती, ठीक है, वो इतने इवॉल्व हो चुके होते हैं या फिर म्यूटेट हो चुके होते हैं। म्यूटेशन जेनेटिक म्यूटेशन के थ्रू भी हो सकता है, जैसे कि कोरोना वायरस के आपको काफ़ी सारे वेरिएंट्स दिखेंगे, अभी जे एन वन है, ठीक है, तो कोरोना वायरस भी धीरे धीरे इवॉल्व हुआ है। वैसे ही ये जो बग्स होते हैं ये इवॉल्व होते हैं एंड सुपर बग्स बन जाते हैं जिन पे दवाइयाँ काम नहीं करती। मेन कॉजेज़ क्या है इसके? मिसयूज़ हो रहा है या ओवर यूज़ हो रहा है एंटी माइक्रोबियल्स का। लोग बेफालतू की ही दवाई खा रहे हैं, ठीक है, और लोग और जो डॉक्टर्स हैं वो भी बिन सोचे समझे क्या एंटीबायोटिक्स का प्रिस्क्रिप्शन दे दे रहे हैं। Lack of clean clean water and sanitation, inadequate infection prevention control, lack of awareness, लोगों के अंदर अवेयर मतलब अवेयरनेस नहीं है कि वो जो ये एंटीबायोटिक्स ले रहे हैं वो उनकी हेल्थ पे कितना नुकसान करेगा। इसके हेल्थ कंसर्न्स क्या है? 4.9 मिलियन डेथ होती है एसोसिएटेड विद बैक्टीरियल एएमआर, यानी कि बैक्टीरिया क्या है, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट हो गए हैं, दवाई काम नहीं कर रही है उन पे, इस वजह से 4.9 मिलियन पीपल की डेथ होती है। ये डाटा इंपॉर्टेंट है, लिखना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। What are the concerns related to anti microbial resistant in India, यानी कि क्या क्या कंसर्न्स हैं। एक तो सबसे पहले ये बहुत फैला हुआ है, एक पब्लिक हेल्थ का मुद्दा है, राइट। एंटीबायोटिक्स अब इनइफेक्टिव बनती जा रही है, जिस वजह से कॉमन इन्फेक्शंस को ट्रीट करना मुश्किल हो रहा है, leading to increased morbidity and mortality, ठीक है, जिस वजह से लोगों की भी डेथ हो रही है। ये वाला डाटा भी इम्पोर्टेंट है। सिक्सटी थाउजेंड न्यूबॉर्न्स, नवजात शिशु मर जाते हैं each year from antibiotic resistant infections. ये कितना बड़ा एक पब्लिक हेल्थ है इंडिया के लिए और पूरे वर्ल्ड के लिए।
High burden of infectious diseases, अब इंडिया के ऊपर ये बर्डन तो पहले से ही है, tuberculosis, malaria, malaria, typhoid, cholera and pneumonia. अब इन सब का ये बर्डन तो इंडिया पहले से ही झेल रहा है, अब ये एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट भी हो गए तो वो तो और दिक्कत करेंगे, एक और बड़ा हेल्थ कंसर्न एक क्रिएट कर रहे हैं इंडिया के लिए। Unregulated anti microbial antibiotic market, यहाँ पे मिसयूज़ होता है, ओवर यूज़ होता है, सेल्फ प्रिस्क्रिप्शन होती है एंटीबायोटिक्स की। हाँ, हल्की सी कहीं पे तबीयत ख़राब होगी तो एंटीबायोटिक्स ले लो, राइट, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। Lack of surveillance and monitoring might, ये एंटी माइक्रोबियल कैसे बढ़ता जा रहा है या कैसे एंटीबायोटिक्स का यूज़ हो रहा है, ओवर यूज़ या फिर मिस यूज़ हो रहा है, इसके पीछे डाटा नहीं है। सर्वेलेंस एंड मॉनिटरिंग अच्छे से नहीं हो रही है। Inadequate infection control measures, infection prevention and control measures in healthcare setting is problematic. ठीक है, इन्फेक्शन कंट्रोल मेजर्स इंडिया में उतनी नहीं है। लिमिटेड रिसर्च एंड इनोवेशन, ठीक है, अगर रिसर्च नहीं होगी तो क्या होगा, पता ही नहीं लगाया जा सकेगा कि अगर ये हेल्थ कंसर्न है तो कितनी बड़ी प्रॉब्लम लेके आ सकता है, कैसे ट्रीट किया जा सकता है, राइट, ये चीज़ पता नहीं लगाई जा सकती विदाउट रिसर्च इनोवेशन। ठीक है, क्या स्टेप्स लिए हैं सरकार ने इसके प्रति? National action plan for anti microbial resistance April 2017 में लॉन्च किया गया था by Union Ministry of Health and Family Welfare. इसमें क्या था कि अवेयरनेस यानी कि जागरूकता बढ़ाएँगे, सर्वेलेंस बढ़ाएँगे, रिसर्च बढ़ाएँगे, ठीक है, ताकि प्रिवेंशन हो सके इन्फेक्शन का। Signing the Delhi declaration, Delhi declaration sign किया गया। ये एक इंटर मिनिस्ट्रियल कंसेंसस है that was signed by ministers that concerned ministries in India. इस डिक्लेरेशन के तहत रिसर्च इंस्टीट्यूट को इन्वॉल्व किया जाएगा, civil society, industry, small and medium sized enterprise को इन्वॉल्व किया जाएगा ताकि इस प्रॉब्लम को एड्रेस किया जा सके। एंटीबायोटिक स्टूवर्डशिप देखेंगे प्रोग्राम, ठीक है, कब लॉन्च किया गया था? ये एक पायलट प्रोजेक्ट बेसिस है, ट्वेंटी ये tertiary care hospitals in India पे ये पायलट प्रोजेक्ट में चलाया गया। The program aims to control the misuse and overuse, यानी कि हॉस्पिटल वार्ड्स में, आईसीयू में जो एंटीबायोटिक्स का मिसयूज़ एंड ओवर यूज़ होता है उसे टैकल करने के लिए ये ये प्रोग्राम चलाया गया। ठीक है, ban on inappropriate fixed doses combinations, ये भी ध्यान रखना है, ये छोटे छोटे से आप लिखेंगे तो भी सही होगा। Ban on use of colistin as a growth promoter, यानी कि एनिमल फीड, एनिमल को जो पशुपालन जो करते हैं ना, वो उसे इंडस्ट्रीज़ में होता है। ये ज़्यादातर क्या होता है कि पशु की उसका वेट एंड हाइट बढ़ाने के लिए, यानी कि उसका बॉडी मास बढ़ाने के लिए क्या क्या किया जाता है, उन्हें इंजेक्शन दिया जाता है एंटीबायोटिक्स का कि वो डिजीज़ डिजीज़ फ्री रहें। ठीक है, अब इन्हें एंटीबायोटिक्स का वो इन, इंजेक्शन दिया जाता है और ये खाए जाते हैं बाय ह्यूमंस। ठीक है, काफ़ी न्यूज़ में भी आता है कि मुर्गियों में यूज़ होता है एंटीबायोटिक्स। ठीक है, अब ये एंटीबायोटिक्स कहाँ जा रहा है, ह्यूमन के पेट में जा रहा है, तो ह्यूमन को भी इससे जूझना पड़ेगा। ठीक है, ICMR collaboration with Indian Council of Agriculture Research, animal husbandry की मिनिस्ट्री थी यहाँ पे, इन्होंने कोलैबोरेटिवली कहा कि कोलिस्टिन को एनिमल फीड इन पोल्ट्री में बैन किया जाए। ठीक है, वन हेल्थ अप्रोच लाई जाए। वन हेल्थ अप्रोच क्या होती है, जो जूनोटिक डिजीजेज होती हैं, जूनोटिक डिजीजेज वो डिजीजेज वो बीमारियां होती हैं जो एनिमल से ह्यूमन को जाती हैं, जैसे कि निपाह वायरस। निपाह वायरस क्या हो रहा है, एनिमल से या फिर किसी बैट वगैरह से क्या आ रहा है, ह्यूमंस में आ रहा है। ठीक है, तो इसे कहते हैं जूनोटिक डिजीजेस। इसे टैकल करने के लिए यहाँ पे ह्यूमन, इन्वायरमेंटल एंड एनिमल को को टैकल करते हुए, इनके इश्यूज़ को टैकल करते हुए या कॉजेज फैक्टर्स को टैकल करते हुए एक होलिस्टिक अप्रोच लेना ही वन हेल्थ अप्रोच कहलाता है। ठीक है, ये बेसिक, बहुत बेसिक अंडरस्टैंडिंग है। जब आप वन हेल्थ अप्रोच लिखेंगे तो आपको इस बारे में पता होना चाहिए। Integrated one health surveillance network, यानी कि सर्वेलेंस किया जाएगा कि कहाँ पे यूज़ हो रहा है एंटीबायोटिक्स, किन किन एरियाज़ में यूज़ हो रहा है, कैसे ये नुकसान कर रहा है। What measures can be used, जो अब और कैसे ऐसे मेजर्स हैं जो हम यूज़, जो हम ले सकते हैं एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट से को टैकल करने के लिए। ठीक है, कोलैबोरेटिव एक्शन प्लान, क्योंकि ये एक ऐसी दिक्कत है जो किसी एक पर्टिकुलर कंट्री तक नहीं है, पूरे ग्लोबली ही एंटी एंटीबायोटिक्स का यूज़ बढ़ता जा रहा है, मिसयूज़ ओवर यूज़ हो रहा है, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट हो रहा है, सुपर बग्स क्रिएट हो रहे हैं। तो ये ग्लोबल प्रॉब्लम है जिसमें आ, क्या होना चाहिए, मल्टीलेटरल प्लेटफॉर्म्स पे जो हेल्थ डिस्कशन होता है, हेल्थ टॉपिक होता है, उसके अंदर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट को इंक्लूड <clears throat> किया जाना चाहिए। ठीक है, ताकि सर्वेलेंस एंड जो रिसर्च है या कंट्रोल ऑफ एएमआर है वो इंक्रीज़ की जा सके। इंटरनेशनल फंडिंग मैकेनिज्म ज़रूरी है क्योंकि फंडिंग के बिना रिसर्च डेवलपमेंट नहीं होती। Patent reform, promote patent reform to encourage innovation and affordability in new antibiotics.
ठीक है, लोकल एफर्ट भी ज़रूरी है, इंडिविजुअल एफर्ट भी ज़रूरी है। ठीक है, नेशनल एक्शन प्लान इम्प्लीमेंटेशन, जो नेशनल एक्शन प्लान ऊपर बढ़ाया है ना, उसे अच्छे से इम्प्लीमेंट किया जाए throughout the country. Surveillance and research को इंक्रीज की जाए। Expanding the scope of monitoring networks is essential to gather data, यानी कि डाटा को कलेक्ट करने के लिए रिसर्च ज़रूरी है। जो गवर्नमेंट के इनिशिएटिव्स हैं जैसे कि free diagnostic services and Kayakalp, इनका अच्छे से इम्प्लीमेंटेशन किया जाए to strengthen AMR containment effort by improving health care services. ठीक है, डिस्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल्स को इंक्रीज को मेंटेन करके क्या हेल्थ केयर सर्विसेज को इम्प्रूव किया जाएगा। इसमें public awareness and responsible behaviour तो चाहिए ही होगा, right, without to reduce unnecessary prescription, यानी कि बिना, बिना प्रिस्क्रिप्शन के यूज़ नहीं करनी है antibiotics. Involvement of academia and civil society organisation ज़रूरी है लोगों को जागरूक करने के लिए, ट्रेनिंग देने के लिए, एडुकेट करने के लिए हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स को। ठीक है, benchmarking with international examples, यानी कि जो, जो अलग-अलग कंट्रीज़ अपने अपने इनिशिएटिव्स लेके आई हैं उन, उनसे इंडिया को सीखना चाहिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे, scientist map largest deep sea coral reef कहाँ पे मिली है? यूएसए के अटलांटिक कोस्ट में मिली है। ठीक है, यूएसए के दो कोस्ट है, एक अटलांटिक एक पैसिफिक। ठीक है, तो अटलांटिक कोस्ट में मिली है दुनिया की सबसे गहरी कोरल रीफ। ठीक है, कोरल रीफ के बारे में मैंने आपको बहुत पढ़ाया है पहले, अभी सिर्फ इस न्यूज़ को डिस्कस करेंगे। क्या कहती है news? Scientist have mapped the largest coral reef deep in the ocean stretching hundreds of miles of US Atlantic coast. यह भी की लार्जेस्ट है। ठीक है, ये एक्सटेंड करती है 499 kilometres Florida to South California. ठीक है, फ्लोरिडा टू साउथ कैलिफोर्निया, ये यहाँ पे देखिएगा, ये दिख रहा है फ्लोरिडा साउथ कैलिफोर्निया। ठीक है, ये ऐसे ऊपर की तरफ जाते हुए यहाँ पे मिलेगा California. Okay, unlike tropical coral reefs, ये जिन्हें फोटोसिंथेसिस की ज़रूरत होती है। ठीक है, ट्रॉपिकल कोरल रीफ ऊपर सरफेस पे पाई जाती है, राइट, सरफेस से ज़्यादा अंदर नहीं रहती क्योंकि इन्हें फोटोसिंथेसिस की ज़रूरत होती है। इनके ऊपर जो एल्गी, ज़ोज़ैंथली एल्गी होती है ना, उसे ही खाना चाहिए होता है, तो वो फोटोसिंथेसिस से खाना बनाती है अपने लिए। ठीक है, is important for growth.
Coral this far down must filter, यानी कि जो फूड पार्टिकल्स जो डीपेस्ट ऑफ वाटर में पाए जाते हैं उससे फूड लिया जाता है इन डीप सी कोरल्स के द्वारा। ठीक है, ये हैबिटेट प्रोवाइड करते हैं shark, sword ship, sword fish, fish, sea stars, octopus, shrimp and काफ़ी सारे फिशेस को यहाँ पे हैबिटेट प्रोवाइड करते हैं ये deep sea corals. World's largest tropical कहाँ है? ग्रेट बैरियर रीफ ऑस्ट्रेलिया में, राइट, सबको पता है। स्ट्रेचेस अबाउट 1430 माइल्स। तो ये क्या है? ये सरफेस वाला है। अभी जो डिस्कवर की गई है लार्जेस्ट वो डीप सी कोरल है। डीप सी कोरल ज़्यादा ओशन फ्लोर को कवर करती है देन ट्रॉपिकल रीफ्स। ये स्टेटमेंट बना के पूछा जा, पूछा जा सकता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है। ठीक है, जो सी फ्लोर, ओशन का फ्लोर है, वहाँ पे तो वो रहेंगे ना जो डीप कोरल्स रहेंगे, राइट, क्योंकि जो ट्रॉपिकल रीफ्स हैं वो सरफेस में पाई जाती है। Both kind of habitat are susceptible to similar risk. Similar risk जैसे कि एक क्लाइमेट चेंज, ये लोग ज़्यादा टेम्परेचर, ज़्यादा सेडिमेंटेशन नहीं झेल पाते, ठीक है, तो जिस वजह से इनकी ब्लीचिंग हो जाती है। जो ज़ूज़ैंथली, अ, जो एल्गी होती है, अ, मतलब इनके ऊपर, वो मर जाती है, ये कोरल्स को छोड़ के चली जाती है। ठीक है, तो जिस वजह से जो कोरल्स का कलर है, जो ब्यूटीफुल कलर्स होते हैं उनके, वो ब्लीचिंग, उनकी ब्लीचिंग हो जाती है, तो वाइट हो जाते हैं कोरल्स। ठीक है, और इनके लिए एंथ्रोपोजेनिक एक्शंस जिससे क्लाइमेट चेंज ट्रिगर हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग ट्रिगर हो रही है, अ, जो सी का, समुद्र का, ओशन का जो टेम्परेचर है वो राइज हो रहा है, तो हमारे कोरल रीफ्स को दिक्कत है, चाहे वो ट्रॉपिकल हो चाहे डीप सी कोरल हो। नेक्स्ट देखेंगे Japan becomes fifth country to land on moon. यहाँ पे ध्यान रखना है कि जापान पांचवी, अ, पांचवी कंट्री बनी है मून पे जाने वाले। ठीक है, ये याद रखना है। भेजा किसे था? Smart lander for investigating moon. ये वन लाइनर करंट अफेयर में पूछा जा सकता है, फैक्ट में पूछा जा सकता है। बाकी की कंट्रीज़ कौन सी हैं? सोवियत यूनियन, यूनाइटेड स्टेट्स, अ, ये चाइना, इंडिया एंड जापान। ये फिफ्थ कौन सी बनी है? जापान बनी है। ठीक है, तो आज के लिए न्यूज़पेपर में था बस इतना ही। मिलते हैं मंडे को, कल संडे है। जितना भी मैंने पढ़ाया है पूरे वीक में पूरा का पूरा रिवाइज़ करना है। ठीक है, मैं न्यूज़पेपर देख के रखूँगी संडे का, बहुत ज़्यादा उसमें कुछ इंपॉर्टेंट मिलता है मैं वो कवर करवाऊँगी मंडे को। ठीक है, कल सिर्फ रिवाइज़ करना है आप सबको, क्योंकि रिवीजन इज़ द की, बिना रिवाइज़ किए आपको आगे नहीं बढ़ना है।
लेक्चर से रिलेटेड पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, वहां जाना है, ज्वाइन करना है चैनल डेली करंट अफेयर के पीडीएफ्स के लिए। मैंने जितना भी इंपॉर्टेंट पढ़ाया है, स्पेशली जो टेम्पल आर्किटेक्चर है, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है, मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हो जाते हैं, इसीलिए आज के आज ही नोट करना इंपॉर्टेंट है, ताकि आपके पास खुद के बनाए हुए नोट्स हो जो एग्जाम के दो दिन पहले भी रिवाइज़ किए जा सके। पीडीएफ्स खोलने बैठेंगे तो बाद में पीडीएफ्स नहीं खुलती, ठीक है, फिर वो कलेक्टेड ही रह जाती हैं। तो इसीलिए नोट करना ज़रूरी है, रिवाइज़ करना ज़रूरी है, खुद के नोट्स पे रिलाई करना ज़रूरी है, ठीक है। तो मिलते हैं मंडे को। Thanks for watching, thank you so much.